Welcome on Easy Learning. Now I am going to explain about the poet John Donne and uh, and uh, a little bit about poem in this part of the video. तो कुछ हम जो पोएट हैं John Donne उसके बारे में बताएंगे और कुछ जो है sweetest love I do not go है उसके बारे में बताएंगे। तो सबसे पहली बात, ये जो गो है जी ओ ई, ये एक ओल्ड इंग्लिश है। ये ध्यान रहे कि ये ओल्ड इंग्लिश है जिसको John Donne ने यूज़ किया है, लेकिन ये जो पोएट है ये ओल्ड इंग्लिश के पोएट नहीं है, ओल्ड इंग्लिश के पोएट कोई और है। वो जब आप ओल्ड इंग्लिश पढ़ेंगे तो आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि ओल्ड इंग्लिश के पोएट कौन-कौन से हैं। तो चलिए John Donne के बारे में पहले जानते हैं। तो John Donne का जो जन्म है वो 1572 में हुआ था और इनकी डेथ जो है 1631 में हुआ था। कई बार एग्जाम में पूछ दिया जाता है कि ये किस टाइम के पोएट थे, तो आगे दिया हुआ है the pioneer of a new kind of lyrical and satirical verse. कहते हैं यह एक जो है नई प्रकार के लिरिकल और जो सैटरिकल वर्स के जो है वो पायनियर थे। पायनियर का मीनिंग होते हैं दूत या अग्रदूत होना, किसी चीज को आगे बढ़ाना। अब ये लिरिकल और सैटरिकल क्या होते हैं? तो लिरिकल जो होते हैं वो वो होते हैं जिसको हम सिंग सॉन्ग वे में गाते हैं, मतलब जैसे हम गीत गाते हैं उसी तरीके से लिरिक्स को गाया जाता है। और सैटरिकल मीनिंग होते हैं अगर हम किसी के ऊपर मजाक करते हैं, ताना मारते हैं तो उसको सैटायर कहा जाता है। लेकिन इसका उद्देश्य होता है कि किसी भी तरीके से मजाक उड़ा करके उस आदमी के अंदर सुधार ला देना, जैसे आयरनी होते हैं उसी टाइप के होते हैं ये। और ये जो है ये मेटाफिजिकल है। मेटाफिजिकल का मीनिंग है, मेटाफिजिकल का मतलब है इस वर्ड को आप ब्रेक कर दीजिए, मेटा को अलग कर दीजिए और फिजिकल को अलग कर दीजिए। मेटा का मतलब परे होना और फिजिकल मतलब शरीर, मतलब शरीर से अलग होना। तो ये जो भी पोएम लिखते थे या जिस समय के कवि थे उसको मेटाफिजिकल कहा जाता था। मतलब अगर इनके साथ इनकी लवर हुआ, हुआ करती थी कोई भी पोएम में तो वो लवर से मिलता नहीं था, लेकिन वो किसी न किसी तरीके से शो कर देता था कि वो दोनों एक ही हैं, तो इस कारण से इसको मेटाफिजिकल कहा गया है। मतलब हमारे शरीर से परे जो चीज़ें होती है उसको मेटाफिजिकल कहा जाता है। अभी तो हम केवल ये पोएम पढ़ने जा रहे हैं sweetest love I do not go, लेकिन इनके फेमस पोएम्स हैं जैसे कि आपका the flea है, उसमें भी इन्होंने बताया है कि किस तरीके से बगैर मिले हुए वो दोनों लवर जो है आपस में मिल जाते हैं। और भी बहुत सारे पोएम हैं, आ, आ, जैसे the compass है, उसके बाद एक्सटेसी है। तो ये सब जो पोएम है इसमें भी इन्होंने इस तरीके से बताया है कि किस तरीके से जो है ये एक दूसरे से मिलते हैं। तो ये तो रह गई बात मेटाफिजिकल की कि मेटाफिजिकल क्या होते हैं। मेटाफिजिकल वो होते हैं जो हमारे शरीर से संबंधित ना हो बल्कि शरीर से बाहर हो। अब आगे हैं, इनका जन्म कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म लंदन में हुआ था। Was born in London into a prosperous Roman Catholic Catholic family of traders. और ये एक संपन्न रोमन कैथोलिक जो फैमिली थे ट्रेडर्स के, उनमें हुआ था। ये उस समय में हुआ था। ट्रेडर्स तो जानते हैं व्यापारी होती है। अब रोमन कैथोलिक क्या होता है देखिए, जो इंग्लैंड में जो धर्म था आपका ईसाई धर्म जिसको कि कैथोलिक कहा जाता है, तो कैथोलिक था पहले, उसके बाद बना प्रोटेस्टेंट। तो प्रोटेस्टेंट, प्रोटेस्टेंट के जो लीडर थे वो थे मार्टिन लूथर उस समय, जिन्होंने कि कैथोलिक जो चर्च है उस कैथोलिक चर्च में जो होने वाली बुराइयाँ हैं उसके बारे में विरोध किए प्रोटेस्टेंट चर्च बना करके। तो कहते हैं कि वहीं उसी रोमन कैथोलिक चर्च में जो है इनका जन्म हुआ था ट्रेडर्स के घर में। आ, और at at a time when England was staunchly anti Catholic, और ये उस समय जन्म हुआ था जब इंग्लैंड बहुत मतलब बुरी तरह से, स्टाउंचली मीन्स बहुत बुरी तरीके से एंटी कैथोलिक था। मतलब यहाँ पे लोग एंटी कैथोलिक को नहीं मानते थे। एंटी मतलब नहीं मानना। Donne was forced to leave Oxford University. Donne को मजबूर किया गया ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी छोड़ने के लिए। अब क्यों मजबूर किया गया? बिना डिग्री लिए हुए, वो भी without a degree, because of his religion. उनका जो रिलीजन था रोमन कैथोलिक, उसके कारण से उनको जो है, उनको जो है यूनिवर्सिटी जो है निकाल दिया गया। ऑक्सफोर्ड में पढ़ते थे लेकिन वो अपनी डिग्री को नहीं ले पाए। He studied law and read theology. वो लॉ पढ़े और थियोलॉजी को भी पढ़े। थियोलॉजी क्या होता है? जो धर्मशास्त्र होती है उसी को थियोलॉजी कहा जाता है। He also participated in two naval expeditions. Naval expeditions का मतलब होता है जहाज पे चढ़ करके जो कहीं जाते हैं यात्रा करने के लिए नई जगह पे, उसको नेवल एक्सपीडिशंस कहे जाते हैं। तो उन्होंने दो नेवल एक्सपीडिशंस में भी हिस्सा लिए। And became secretary to a powerful noble, और पावरफुल जो नोबल थे उनके सेक्रेटरी भी हुए। A job he lost when he was briefly sent to prison for secretly marrying his patron's niece. लेकिन जो जॉब इनको मिली थी सेक्रेटरी का, वो भी उनके हाथ से निकल गया। लॉस्ट करना मतलब निकल जाना हाथ से। क्यों निकल गया? जब वो जो है, जब उन्हें जो है कारावास भेज दिया गया। अब कारावास क्यों भेज दिया गया? क्योंकि उन्होंने चुपचाप जो है अपने ही पैट्रन्स की जो निस थी उससे शादी कर लिया था। पैट्रन्स का मतलब होता है जो देखरेख करने वाले इनके होते हैं, जो इनको रहने के लिए दिया था उन्हीं से इन्होंने शादी कर लिया था, जिसके कारण से इनको जेल हो गया था और इसके कारण से इनकी नौकरी भी चली गई। In 1615, at the age of 42, Donne accepted ordination in the Anglican Church. कहते हैं कि एज 42 में डन ने जो है एंग्लिकन चर्च का जो प्रस्ताव है उसको स्वीकार किया।
And soon became one of the greatest preachers of his time. और तुरंत ही जो है अपने समय के बहुत सारे जो महान प्रीचर्स थे, प्रीचर्स वो होते हैं जो धर्म के बारे में लोगों को बताते हैं, उपदेश देते हैं, उनमें से एक बन गए। In love lyricism Donne broke completely with the Petrarchan tradition. अगर कहते हैं लव के बारे में बात करें, लिरिसिज्म के बारे में बात करें, तो डन पूरी तरीके से पिट्रार्कन का जो परंपरा था उससे अलग अलग निकले। अब ये पिट्रार्कन क्या था? तो पिट्रार्कन जो है ये इटली का था, और पिट्रार्क जो है उन्होंने सोनेट भी लिखी जिसको बाद में पिट्रार्कन सोनेट भी कहा जा, कहा गया है। Introducing an intellectual and colloquial tone, और इन्होंने पिट्रार्कन ट्रेडिशन से हट करके एक इंटेलेक्चुअल और कॉलिक्वल टोन को प्रस्तुत किया, इंट्रोड्यूस किया। अब ये इंटेलेक्चुअल और कॉलिक्वल टोन क्या होते हैं? इंटेलेक्चुअल तो वो होते हैं जो बुद्धिजीवी होते हैं, और कॉलिक्वल टोन होते हैं जिसमें बोलचाल की भाषा ज्यादा शामिल होती है। His love poems use the latest discoveries of science. उनकी जो लव पोएम्स है वो बिल्कुल हाल फिलहाल के जो साइंस की डिस्कवरीज है, ज्योग्राफी की है, उसको भी उन्होंने यूज किया। And geography to hammer home a point and combine passion with verbal and intellectual teasing. और ज्योग्राफी को भी यूज किया जिससे कि वो आ, जो वर्बल और इंटेलेक्चुअल टीजिंग है उसकी पॉइंट को भी तैयार कर सके या दोनों को मिला करके जो है तैयार कर सके। अब ये ज्योग्राफी का यूज क्यों है, ज्योग्राफी क्यों यूज किया गया यहाँ पर में साइंस और ज्योग्राफी को? तो साइंस और ज्योग्राफी को यूज इन्होंने इसीलिए किया जिससे कि वो मेटाफिजिकल चीज़ों को अच्छी तरीके से बता सके। जैसे कि इन्होंने साइंस में एक आपका पोएम है जिसका नाम है कंपस, तो कंपस में इन्होंने कंपस का यूज़ किया और इन्होंने बताया कि किस तरीके से जो है वो दुनिया के किसी भी कोने में रहें, इस धरती पे कहीं भी रहें, लेकिन कंपस का जैसा दो लेग जो है दो तरह होता है, तो एक लेग जो है अपने लवर के पास होते हैं और एक लेग इनका होता है जो कहीं भी रहता है, तो वो चारों तरफ घूमता रहता है। तो इसीलिए यहाँ पर भी इन्होंने साइंस और ज्योग्राफी जैसी चीज़ों का प्रयोग किया। Donne is well known for his songs and sonnets. Donne जो है अपने सॉन्ग्स और सोनेट के लिए, सटायर के लिए, एलिजीज के लिए और सरमन्स के लिए बहुत अच्छी तरह से जाने जाते हैं। Genuine poetic feelings, harsh meters, strength and whimsical images characterized all his poetic creations. कहते हैं एक सच्चा जो पोएटिक फीलिंग है, हार्श मीटर है, मतलब मीटर भी बहुत हार्श तरीके से लगाते थे। हार्श का मतलब है कठिन, कठोर। स्ट्रेंथ, स्ट्रेंथ मतलब बिल्कुल गुथा हुआ। और ह्यूमिजिकल इमेज, ह्यूमिजिकल इमेज का मतलब होता है जब कोई इंसान पागलपंती में कोई चीजें करने लगता है तो उसको ह्यूमिजिकल कहा जाता है, इसको हिंदी में सनकीपन कहा जाता है। तो इस तरह की चीजें भी जो है उनके पोएटिक, पोएटिक क्रिएशंस में जो है दिखाई पड़ती है और यह कैरेक्टराइज करती है।